श्री हरि एक लसा आथद कक सा सादध्य तथा आससा आददनन एक सत्ता मात्र के सिवाय और कुछ नहीं है। उस सत्ता में न मैं है, न तू है, न यह है और न वह है। संसार की सत्ता हमारी मानी हुई है, वास्तव में है नहीं। सत्ता मात्र है है और संसार नहीं है। नहीं नहीं ही है और है है ही है। नास्तो विद्यते भावो न भावो विद्यते सत्य है। गीता दो सोलह। नहीं का अभाव स्वतः स्वाभाविक है और है का भाव स्वतः स्वाभाविक है। वह है ही हमारा साध्य है। जो नहीं है वह हमारा साध्य कैसे हो सकता है? उस है का अनुभव करना नहीं है, वह तो अनुभव रूप ही है। तात्विक दृष्टि से देखें तो साधक वे है जो साधक के बिना नहीं रह सकता और साध्य वे है दो परम विश्राम की प्राप्ति जो साधक के बिना नहीं रह सकता। साधक साध्य से अलग नहीं हो सकता और साध्य साधक से अलग नहीं हो सकता। कारण कि साधक और साध्य की सत्ता एक ही है, है से अलग कोई हो सकता ही नहीं। इसलिए अगर हम साधक हैं तो साधक की प्राप्ति तत्काल होनी चाहिए। साधक वही है जो साधक के बिना अन्य की सत्ता ही स्वीकार न करें। वह साधक के सिवाय किसी का आग्रह न ले, न पदार्थ का, न क्रिया का। जो साधक के बिना रहे वह साधक कैसा और जो साधक के बिना रहे वे साध्य कैसा? जो माँ के बिना रह सके वह बच्चा कैसा और जो बच्चे के बिना रह सके वह माँ कैसी? हमारा साध्य हमारे बिना नहीं रह सकता, रहने की ताकत ही नहीं, क्योंकि मूल में सत्ता एक ही है। जैसे समुद्र और लहर में एक ही जल तत्व की सत्ता है, ऐसे ही साधक और साध्य में एक ही सत्ता है। सा शत्रक्र साध्य तथा साधन दे लहर रूप से केवल मान्यता है। जब तक लहर रूप शरीर जड़ता से संबंध है तब तक साधक है। जड़ता से सर्वथा संबंध विच्छेद होने पर साधक नहीं रहता, केवल साध्य रहता है। अगर साधक साध्य के बिना रहता है तो समझना चाहिए कि वह साधक के सिवाय अन्य भोग तथा संग्रह का भी साधक है। उसने अपने मन में दूसरे को भी सत्ता दी है। अगर साध्य साधक के बिना रहता है तो समझना चाहिए कि साधक के सिवाय अन्य साधक का अन्य भी कोई साध्य है, अर्थात भोग तथा संग्रह भी साध्य है। हृदय में नाशवान का जितना महत्व है उतनी ही साधक अपने में कमी है। साधक अपने में जितनी कमी रहती है उतनी ही साध्य से दूरी रहती है। पूर्ण साधक होने पर साधक की प्राप्ति हो जाती है। शरीर को मैं, मेरा तथा मेरे लिए मानने से ही साधक को साधक की अप्राप्ति दिखती है। साध्य के डपरम विश्राम की प्राप्ति सिवाय अन्य की सत्ता स्वीकार न करना ही उसकी प्राप्ति का बड़ा उपाय है। इसलिए साधक की दृष्टि केवल इस तरफ रहनी चाहिए कि संसार नहीं है। संसार का पहले भी अभाव था, बाद में भी अभाव हो जाएगा और बीच में भी वे एक प्रतिक्षण अभाव में जा रहा है। संसार की स्थिति है ही नहीं। उत्पत्ति प्रलय की धारा ही स्थिति रूप से दिखती है। साधक के लिए साध्य में विश्वास और प्रेम होना बहुत जरूरी है। विश्वास और प्रेम उसी साध्य में होना चाहिए जो विवेक विरोधी न हो। मिलने और बिछुड़ने वाली वस्तु में विश्वास और प्रेम करना विवेक विरोधी है। विश्वास और प्रेम दोनों में कोई एक भी हो जाए तो दोनों स्वतः हो जाएंगे।
विश्वास दृढ़ हो जाए तो प्रेम अपने आप हो जाएगा। अगर प्रेम नहीं होता तो समझना चाहिए कि विश्वास में कमी है, अर्थात साध्य परमात्मा के विश्वास के साथ संसार का साक्षात्कार, साध्य तथा सबत्संज विश्वास भी है। पूर्ण विधास होने पर एक सत्ता के सिवाय अन्य संसार की सत्ता ही नहीं रहेगी। साध्य में विश्वास की कमी होगी तो साधना में भी विश्वास की कमी होगी, अर्थात साध्य के सिवाय अन्य इच्छाएं भी होंगी। जितनी दूसरी इच्छा है उतनी ही साधना में कमी है। संपूर्ण इच्छाओं के मूल में एक परमात्मा की ही इच्छा है, उसी पर संपूर्ण इच्छाएं टिकी हुई हैं। हमसे भूल यह होती है कि अपनी इस स्वाभाविक परमात्मा की इच्छा को हम शरीर की सहायता से पूरी करना चाहते हैं। वास्तव में परमात्मा की प्राप्ति में शरीर अथवा संसार की किशनिन मात्र भी जरूरत नहीं है। परमात्मा अपने में है, अतः कुछ न करने से ही उनका अनुभव होगा। कुछ करने के लिए तो शरीर की आवश्यकता है, पर कुछ न करने के लिए शरीर की क्या आवश्यकता है? कुछ देखने के लिए नेत्रों की आवश्यकता छह परम विश्राम की प्राप्ति है, पर कुछ न देखने के लिए नेत्रों की क्या आवश्यकता है? हाँ, नाम जप, कीर्तन आदि साधन अवश्य करने चाहिए, क्योंकि इनको करने से कुछ न करने की सामर्थ्य आती है। हम परमात्मा के अंश हैं, इसलिए हमारा संबंध परमात्मा के साथ ही है। हमारा संबंध न तो शरीर के साथ है और न शब्द, स्पर्श, रूप, रूप और गंध, इन विषयों के साथ है। हम परमात्मा के हैं, इस सत्य पर साधकों को दृढ़ विश्वास करना चाहिए। अगर दृढ़ विश्वास न कर सके तो भगवानों से मांगे। हम शरीर संसार के हैं, यह एक भूल है। भूल को भूल समझने में देरी लगती है, पर भूल समझने पर फिर भूल मिटने में देरी नहीं लगती। यह नियम है कि परमात्मा की प्राप्ति असत पदार्थ और क्रिया के द्वारा नहीं होती, प्रत्युत अस्त के संबंध विच्छेद से होती है। अस्तु से सर्वथा संबंध विच्छेद करने के लिए साधक को साधक, साध्य तथा साधन हित उन बातों को स्वीकार करने की आवश्यकता है। एक, मेरा कुछ भी नहीं है। दो, मेरे को कुछ नहीं चाहिए। तीन, मैं कुछ नहीं हूँ। अब इन तीन बातों पर गंभीरतापूर्वक विचार करें। पहली बात है मेरा कुछ भी नहीं है। इसको स्वीकार करने के लिए साधक को इस बात का मनन करना चाहिए कि हम अपने साथ क्या लाए हैं और अपने साथ क्या ले जाएंगे। मनन करने से साधक को पता लगेगा कि हम अपने साथ कुछ लाए नहीं और अपने साथ कुछ ले जा सकते नहीं। तात्पर्य यह निकला कि जो वस्तु मिलने और बिछुड़ने वाली है वे हमारी नहीं हो सकती। जो वस्तु उत्पन्न और नष्ट होने वाली है वे हमारी नहीं हो सकती। जो वस्तु आने और जाने वाली है वे हमारी नहीं हो सकती। कारण कि स्वयं मिलने बिछुड़ने वाला, उत्पन्न नष्ट आठ परम विश्राम की प्राप्ति होने वाला, आने जाने वाला नहीं है। अतः सिद्ध हुआ कि अनंत ब्रह्मांड में तिल जितनी वस्तु भी हमारी नहीं है। दूसरी बात है मेरे को कुछ नहीं चाहिए। साधक को विचार करना चाहिए कि जब संसार में कोई वस्तु मेरी है ही नहीं तो फिर मेरे को क्या चाहिए? शरीर को अपना माने से ही चाह पैदा होती है कि हमें रोटी चाहिए, जल चाहिए, कपड़ा चाहिए, मकान चाहिए आदि आदि।
साधक इस बात पर विचार करे कि शरीर से अलग होकर मेरे को क्या चाहिए। तात्पर्य है कि जब साधक इस सत्य को स्वीकार कर लेता है कि मेरा कुछ भी नहीं है, तब वह इस सत्य को स्वीकार करने में समर्थ हो जाता है कि मेरे को कुछ नहीं चाहिए। तीसरी बात है, मैं कुछ नहीं हूँ। शरीर और संसार को तो सब देखते हैं, पर मैं को किसी ने नहीं देखा है। शरीर की प्रतीति होती है और स्वयं का शाश्रक, साध्य तथा साधन प्रिय अनुभव होता है, पर मैं की न तो प्रतीति होती है और न अनुभव ही होता है। मैं का भान होता है। जब साधक इस सत्य को स्वीकार कर लेता है कि मेरे को कुछ नहीं चाहिए, तब वह इस सत्य को स्वीकार करने में समर्थ हो जाता है कि मैं कुछ नहीं है। जिसमें संसार की ममता और परमात्मा की जिज्ञासा है, उसको मैं कह देते हैं, पर वास्तव में मैं कुछ नहीं है। सुषुप्ति में स्वयं तो रहता है, पर मैं नहीं रहता। सुषुप्ति में स्वयं के भाव का और मैं के अभाव का अनुभव सबको होता है। मेरा कुछ नहीं है और मेरे को कुछ नहीं चाहिए, इन दो बातों की सिद्धि होते ही मैं सत्ता मात्र में अर्थात है में विलीन हो जाता है। तात्पर्य है कि चेतन अंश चेतन तत्व में और जड़ अंश जड़ में विलीन हो जाता है। फिर एक सत्ता मात्र के सिवाय कुछ नहीं रहता। प्रकृति का स्वरूप है पदार्थ और क्रिया। शून्य परम विश्राम की प्राप्ति पदार्थ की उत्पत्ति और विनाश होता है। क्रिया का आरंभ और अंत होता है। शरीर आदि पदार्थों का आश्रय पराश्रय है और क्रिया का आश्रय परिश्रम है। परमात्मा प्राप्ति के लिए क्रिया और पदार्थ की बिल्कुल आवश्यकता नहीं है। संसार में तो करना मुख्य है, पर परमात्मा में न करना ही मुख्य है। शरीर और संसार की सहायता से परमात्मा की प्राप्ति नहीं होती। जो तत्व सब जगह परिपूर्ण है, उसकी प्राप्ति करने से कैसे होगी? करने से तो उलटे वे दूर होगा। शरीर, इंद्रियां, मन, बुद्धि, योग्यता, बल आदि सब प्रकृति के हैं। इनका आश्रय लेना प्रकृति का आश्रय है। प्रकृति का आश्रय रखने पर परमात्मा की प्राप्ति कैसे होगी? शरीर प्रकृति का होने से हमारा नहीं है और हमारे लिए भी नहीं है। इसलिए शरीर के द्वारा जो कुछ भी किया जाए वह केवल संसार के लिए ही किया जाना चाहिए। साधक, साध्य तथा साधन शरीर से जप, ध्यान, पूजन, तीर्थ, व्रत आदि जो कुछ भी किया जाए वे इस भाव से किया जाए कि दूसरों का हित हो। अपने लिए कुछ भी करना भोग है, योग नहीं। तात्पर्य हुआ कि शरीर संसार का अंश है, इसलिए शरीर से होने वाली प्रत्येक क्रिया संसार के लिए ही है, हमारे लिए नहीं। हमारे लिए केवल परमात्मा है, क्योंकि हम उन्हीं के अंश हैं। अत पराश्रय और परिश्रम भोग है। जो पराश्रय को छोड़कर भगवदाश्रय को अपनाता है और परिश्रम को छोड़कर विश्राम को अपनाता है, वह योगी होता है। परंतु जो पराश्रय और परिश्रम को अपनाता है, वह भोगी होता है। पराश्रय और परिश्रम में सभी पराधीन हैं, पर भगवदाश्रय और विश्राम में सबके सब स्वतंत्र हैं। पराश्रय और परिश्रम तो संसार के लिए हैं, पर भगवदाश्रय और विश्राम अपने लिए हैं।
साधक को अपने में जितनी कमी दिखती है, उतना ही पराश्रय तेरह परम विश्राम की प्राप्ति और परिश्रम है। भगवदाश्रय और विश्राम के आते ही मानव जीवन पूर्ण हो जाता है। कारण कि एक भगवान के सिवाय और कोई ऐसा नहीं है जो सदा हमारे साथ रहे, कभी हमसे बिछुड़े नहीं। संसार की प्राप्ति के लिए क्रिया है और परमात्मा की प्राप्ति के लिए विश्राम है। क्रिया से शक्ति का हास होता है और अक्रियता अर्थात विश्राम से शक्ति का संचय होता है। इतना ही नहीं, संपूर्ण शक्तियां अक्रिय तत्व से ही प्रकट होती हैं। मनुष्य दिन भर परिश्रम करके रात को सोता है तो निद्रा से उसकी थकावट मिट जाती है और पुनः कार्य करने की शक्ति प्राप्त हो जाती है। परंतु निद्रा का सुख तामस होता है। निद्रालस्य प्रपदोत्थताम समदाहतम, गीता अठारह उनतालीस। अपने लिए विश्राम करना अर्थात कुछ न करना भोग है, पर परमात्मा के लिए विश्राम करना साधन है, क्योंकि परमात्मा परम विश्राम स्वरूप है। अत विश्राम अपने लिए न साक्षात साध्य तथा साधन शतीन होकर परमात्मा के लिए होना चाहिए। नित्य परमात्मा सत्ता में निरंतर स्थित रहना ही परमात्मा के लिए विश्राम करना है। परमात्मा के लिए होने वाला विश्राम तामस नहीं होता, प्रत्युत सात्विक होकर गुणातीत हो जाता है। इसलिए साधकों के लिए सबसे मूल्यवान वस्तुएं दो ही हैं, भगवदाश्रय और विश्राम। भगवदाश्रय और विश्राम से पारमार्थिक इच्छा पूरी हो जाती है और सांसारिक इच्छाएं मिट जाती हैं। अगर साधक का भगवान पर विश्वास ना हो, प्रत्युत अपने पर विश्वास हो तो वह स्वाश्रय को अपना सकता है। अगर साधक का न तो भगवान पर विश्वास हो, न अपने पर विश्वास हो तो वे धर्म का अर्थात कर्तव्य का आश्रय अपना सकता है। मैं भगवान का हूँ, भगवान मेरे हैं, यह भगवान का आश्रय है। मेरा कुछ नहीं है, मेरे को कुछ नहीं चाहिए, यह स्व का आश्रय है। पदार्थ और क्रिया केवल दूसरों के हित के लिए है, यह धर्म का परम विश्राम की प्राप्ति आश्रय है। भगवान का आश्रय भक्ति योग है, स्व का आश्रय ज्ञान योग है, धर्म का आश्रय कर्म योग है। यद्यपि तीनों ही योग मार्गों से पदार्थ और क्रियारूप प्रकृति का आश्रय छूट जाता है और सत्ता मात्र में अपनी स्वतः सिद्ध स्थिति का अनुभव हो जाता है, तथापि इन तीनों में भगवान का आश्रय सर्वश्रेष्ठ है, क्योंकि मूल में हम भगवान का ही अंश हैं। भगवदाश्रय से मुक्त के साथ साथ भक्त की भी प्राप्ति हो जाती है, जो मानव जीवन का चरम लक्ष्य है। एक है सत्ता मात्र के सिब्राणीय और कुछ नहीं है, ऐसा जाने से मुक्ति हो जाती है और वह है अपना है, ऐसा माने से भक्ति हो जाती है। वास्तव में जो है वही अपना हो सकता है, जो नहीं है वह अपना कैसे हो सकता है? अगर साधक असत्य की सत्ता ही स्वीकार न करे और अपना कोई आग्रह न रखे तो भक्ति अपने आप होती है। पहुने कचकिड़ तदो ससा आधद ककौनन। भगवान कहते हैं, मया तत्मेदं सर्व जगद व्यक्त मूर्तिना, गीता नौ चार। यह सब संसार मेरे अव्यक्त निराकार स्वरूप से व्याप्त है। जिसकी आकृति होती है उसको मूर्ति कहते हैं और जिसकी कोई भी आकृति नहीं होती उसको अव्यक्त मूर्ति कहते हैं। जैसे भगवान अव्यक्त मूर्ति हैं, ऐसे हो साधक भी अव्यक्त मूर्ति होता है। अव्यक्तोड्यम चिंत्योड्यम मुच्यते। गीता दो पच्चीस। साधक शरीर नहीं होता, ऐसी बात ग्रंथों में आती नहीं, पर वास्तव में बात ऐसी ही है। साधक भावशील होता है, वह योगी होता है, भोगी नहीं होता। भोग और योग का आपस में विरोध है। भोगी योगी नहीं होता और योगी भोगी नहीं होता। साधक परम विश्राम की प्राप्ति कोई भी काम भोग बुद्धि अथवा सुख बुद्धि से नहीं करता, प्रत्युत योग बुद्धि से करता है। समता का नाम योग है, समत्वन योग उच्यते। गीता दो अड़तालीस। समता भाव है, अतः साधक भावशील होता है। स्थूल शरीर प्रतिक्षण बदलता है, ऐसा कोई क्षण नहीं है जिस क्षण में शरीर का परिवर्तन न होता हो। परमात्मा की दो प्रकृतियां हैं, शरीर अपरा प्रकृति है और जीव परा प्रकृति है। परा प्रकृति अव्यक्त है और अपरा प्रकृति व्यक्त है। संपूर्ण प्राणी पहले अव्यक्त हैं, बीच में व्यक्त हैं और अंत में अव्यक्त है। स्वप्न आता है तो पहले जागृत है, बीच में स्वप्न है और अंत में जागृत है। जैसे मध्य में स्वप्न है, ऐसे ही संपूर्ण प्राणी मध्य में व्यक्त हैं। प्लस अव्यक्तादीनि भूतानि व्यक्तमध्यानि भारता अव्यक्तनिज्ञानेत्र तत्र का परिदेवना। गीता तीन अट्ठाईस। साधक कौन? एक यह सिद्धांत है कि जो आदि और अंत में नहीं होता, वे वर्तमान में भी नहीं होता। आदावंते चयत नास्ति वर्तमान तथा। मांडू के कार्य का दो छः चार इकतीस। प्राणी आदि में और अंत में अव्यक्त हैं, अतः बीच में व्यक्त दिखते हुए भी वे वास्तव में अव्यक्त ही हैं। व्यक्त में दो व्यक्ति भी एक समान नहीं होते, पर अव्यक्त में सब के सब एक हो जाते हैं। अतः अव्यक्त में सबको परमात्मा की प्राप्ति हो सकती है। जो सबको प्राप्त हो सकता है वही परमात्मा होता है। जो किसी को प्राप्त होता है, किसी को प्राप्त नहीं होता, वे परमात्मा नहीं होता, प्रत्युत संसार होता है। इसलिए परमात्मा की प्राप्ति अव्यक्त को होती है और अव्यक्त में होती है। अव्यक्त ही साधक होता है, व्यक्त साधक नहीं होता। व्यक्त तो एक क्षण भी नहीं ठहरता। प्रतिक्षण परिणामिनो ही भावारिते चित्त शक्ति, चित्त शक्ति, चेतन शक्ति को छोड़कर सभी भाव प्रश्न विश्वामन की प्रामिक प्रतिक्षण परिणामी है, अर्थात एक क्षण भी स्थिर रहने वाले नहीं हैं। विचार करें, जब हमने मां से जन्म लिया था, उस समय हमारे शरीर का क्या रूप था और आज क्या रूप है। विचार करने पर यह मानना ही पड़ेगा कि शरीर संसार प्रतिक्षण बदलते हैं। बदलने के पुंज का नाम ही संसार है। जो बदलता है वह साधक कैसे हो सकता है? साधक वही होता है जो बदलता नहीं। साधक को सिद्धि होती है तो शरीर सिद्ध नहीं होता, सिद्ध तो अशरीरी होता है। इसलिए साधक को सबसे पहले यह बात मान लेनी चाहिए कि शरीर मेरा स्वरूप नहीं है, चाहे समझ में आए या न आए। ज्ञान मार्ग में पहले साधक समझता है, फिर वे मान लेता है। भक्ति मार्ग में पहले मानता है, फिर समझ लेता है। तात्पर्य है कि ज्ञान में विवेक मुख्य है और भक्ति में श्रद्धा विश्वास। ज्ञान मार्ग और भक्ति मार्ग में यही फर्क है। दोनों मार्गों में एक साधक कौन शन और एक विलक्षणता है।
ज्ञान मार्ग वाला साधक तो आरंभ से ही ब्रह्म हो जाता है, ब्रह्म से नीचे उतरता ही नहीं, पर भक्त सिद्ध हो जाने पर, परमात्मा की प्राप्ति हो जाने पर भी ब्रह्म नहीं होता, प्रत्युत ब्रह्म ही उसके वश में हो जाता है। गोस्वामी जी महाराज ने सब ग्रंथ लिखने के बाद अंत में विनय पत्रिका की रचना की। उसमें वे छोटे बच्चे की तरह सीता माँ से कहते हैं, कबहक अम्ब अब सरपाड़ मेरी औषधि दयाई भी कछु करुण कथा चलाडू। एक दीन सबहीन छीन मलिन अघी अधघाड़ू नापले भरे उदर एक प्रभुदासी दास कहाड़। दो बुझे हैं सो है कौन कहे भी नाम दसा जनाडू। सुनत राम कृपालु के मेरी बिगड़ियाओं बनी जाडरी। तीन जान की जगह जननी जनवरी की किए बचन सहाड़ू। तर तुलसीदास भवतवनाथ गुणगनगाड़। चार तात्पर्य है कि सिद्ध भगवत प्राप्त होने पर भी बीस परम विश्राम की प्राप्ति भक्त अपने को सदा छोटा ही समझते हैं। वास्तविक दृष्टि से देखा जाए तो ऐसे भक्त ही वास्तव में ज्ञानी है। गीता में भी भगवान ने गुणातीत महापुरुष को ज्ञानी नहीं कहा, प्रत्युत अपने भक्त को ही ज्ञानी कहा है। गीता सात सोलह अठारह। भगवान ने ज्ञान मार्गी को सर्वविद सर्वज्ञ भी नहीं कहा, प्रत्युत भक्त को ही सर्वविद कहा है। स सर्वविधजति मां सर्वभावेन भारत। गीता पंद्रह उन्नीस। गोस्वामी जी महाराज ने कहा है, प्रेम भक्ति जल बिनु रघुराई, अभियंतर मल कब होना जाए। मानस उत्तर शून्य उनचास तीन। भक्त के बिना भीतर का सूक्ष्म मल अहम मिटता नहीं। वह मल मुक्त में तो बाधक नहीं होता, पर दार्शनिकों और उनके दर्शनों में मतभेद पैदा करता है। जब वह सूक्ष्म मल मिट जाता है तब मतभेद नहीं रहता। इसलिए भक्त ही वास्तविक ज्ञानी है। साधक कौन? इक्कीस शरीर हमारा स्वरूप नहीं है। शरीर पृथ्वी पर ही माँ के पेट में बनता है, पृथ्वी पर ही घूमता फिरता है और मरकर पृथ्वी में ही लीन हो जाता है। इसकी तीन गतियां बताई गई हैं, या तो इसकी भस्म हो जाएगी, या मिट्टी हो जाएगी, या विष्ठा हो जाएगी। इसको जला देंगे तो भस्म बन जाएगी, पृथ्वी में गाड़ देंगे तो मिट्टी बन जाएगी और जानवर खा लेंगे तो विष्ठा बन जाएगी। इसलिए शरीर की मुख्यता नहीं है, प्रत्युत अव्यक्त स्वरूप की मुख्यता है। भूमा अचल शाश्वत अमल समठोस है तू सर्वदा। यह देह है पोला घड़ा बनता बिगड़ता है सदा। इसलिए वास्तव में साधक अव्यक्त होकर ही भगवान का भजन करते हैं। एक पार्ण भौतिक शरीर होता है और एक अव्यक्त भाव शरीर होता है। भजन ध्यान वास्तव में भाव शरीर से ही होता है। भजन नाम प्रेम का है, पन अगारे सोनू प्रेम संभजन रे परम विश्राम की प्राप्ति न दूसर आन। मानस अरण्य शून्य दस में पाठ भेद। प्रेम भाव शरीर से ही होता है। अतः वास्तव में अव्यक्त मूर्ति ही भगवान में प्रेम करता है, भगवान का भजन करता है, भगवान में तलीन होता है।
उसी को भगवान मीठे लगते हैं, भगवान की बात अच्छी लगती है, भगवान की लीला अच्छी लगती है, भगवान का नाम अच्छा लगता है। भगवान ने कहा है कि यह जीव अनादिकाल से मेरा ही अंश है, ममैवांशो जीवलोके जीवभूत सनातन, गीता पंद्रह सात। यहाँ ममैवांश कहने का तात्पर्य है कि जैसे शरीर में माता पिता दोनों का अंश है, ऐसे जीव में प्रकृति का अंश नहीं है, प्रत्युत केवल मेरा ही अंश है। प्रकृति का अंश शरीर तो प्रकृति में ही स्थित रहता है, पर जीव परमात्मा का अंश होते हुए भी परमात्मा में स्थित नहीं रहता। वह अपने आप को संसार में स्थित मानता है, भगवान में स्थित नहीं मानता। वह प्रकृति में साधक कौन वृत्तिन स्थित शरीर इंद्रियां सन बुद्धि को अपना स्वरूप मान लेता है। मनः षष्ठानी इंद्रियाणि प्रकृति स्थाने कर्षति। इसलिए मैं शरीर से रहित हूँ, यह बातें उसकी समझ में नहीं आती। मनुष्य की सबसे बड़ी कोई भूल है तो यही है कि वह प्रतिक्षण बदलने वाले शरीर को अपना स्थायी रूप मान लेता है। भगवान ने गीता के आरंभ में शरीर और शरीरी, शरीर वाले का वर्णन किया है, जिसका तात्पर्य साधक मात्र को यह बताना है कि तुम शरीर नहीं हो। वास्तव में साधक न शरीर है और न शरीर ही है। साधक का स्वरूप सत्ता मात्र है, पर समझाने की दृष्टि से भगवान ने स्वरूप को शरीरी नाम से कहा है। कारण कि संसार में जैसे धन के संबंध से मनुष्य धनी कहलाता है, ऐसे ही शरीर के संबंध से स्वरूप शरीरी कहलाता है। जैसे धन का संबंध न रहने पर धनी मनुष्य तो रहता है, पर उसका नाम धनी नहीं रहता, ऐसे ही रथ परम विश्राम की प्राप्ति शरीर का संबंध न रहने पर शरीरी स्वरूप तो रहता है, पर उसका नाम शरीरी नहीं रहता। इसी तरह एक ही स्वरूप क्षेत्र के संबंध से क्षेत्रज्ञ, दृश्य के संबंध से दृष्ट और साक्ष्य के संबंध से साक्षी कहलाता है। पर वास्तव में स्वरूप न शरीर है, न शरीरी है, न क्षेत्र है, न क्षेत्रज्ञ है, न दृश्य है, न दृष्टा है, न साक्ष्य है, न साक्षी है, प्रत्युत चिन्मय सत्ता मात्र है। यहाँ एक बात विशेष समझाने की है कि जैसे धन के कारण धनी है, ऐसे शरीर के कारण शरीरी नहीं है। कारण कि जैसे धन और धनी दोनों एक जाति के हैं, ऐसे शरीर और शरीरी दोनों एक जाति के नहीं हैं। जैसे धनी का धन में आकर्षण होता है, ऐसे शरीरी का शरीर में कभी आकर्षण नहीं होता, प्रत्युत आकर्षण की मान्यता होती है। धनी में तो धन की मुख्यता है, पर शरीरी में शरीर की मुख्यता है ही नहीं। धन के विकार तो धनी में आते हैं, पर साधक कौन? पच्चीस शरीर के विकार शरीरी में कभी नहीं आते, इसलिए धन से संबंध विच्छेद होने पर धनी रोता है, पर शरीर से संबंध विच्छेद होने पर शरीर अखंड, अपार, असीम आनंद का अनुभव करता है। धन और धनी के विवेक से मुक्ति नहीं होती, पर शरीर और शरीरी के विवेक से मुक्ति हो जाती है। इसलिए धन के संबंध विच्छेद से धनी मुक्त नहीं होता, प्रत्युत निर्धन अथवा विरक्त हो जाता है, पर शरीर के संबंध विच्छेद से शरीरी सदा के लिए मुक्त हो जाता है। कारण कि शरीर संसार का बीज है, अत जिसका शरीर के साथ संबंध है, उसका संसार मात्र के साथ संबंध है।
शरीर से संबंध विच्छेद होने पर संसार मात्र से संबंध विच्छेद हो जाता है। संसार में हमें दो चीजें दिखती हैं, पदार्थ और क्रिया। ये दोनों ही प्रकृति का कार्य हैं। साधारण दृष्टि से हम लोगों को संसार में पदार्थ प्रधान दिखता है, पर वास्तव में क्रिया प्रधान है। पदार्थ प्रधान 26 परम विश्राम की प्राप्त नहीं है। पदार्थ में हरदम परिवर्तन ही परिवर्तन होता है, तो फिर क्रिया ही हुई, पदार्थ कहाँ हुआ? क्रिया का पुंज ही पदार्थ रूप से दिखता है, वह क्रिया भी बदलने वाली है। ये क्रिया और पदार्थ प्रकृति का स्वरूप हैं, हमारा स्वरूप नहीं है। हमारा स्वरूप क्रिया और पदार्थ से रहित अव्यक्त है। जैसे हम मकान में बैठे हुए हैं तो मकान अलग है, हम अलग हैं, इसलिए हम मकान को छोड़कर चले जाते हैं। ऐसे ही हम शरीर में बैठे हुए हैं, शरीर यहीं खड़ा रहता है, हम चले जाते हैं। मकान पीछे रहता है, हम अलग हो जाते हैं, तो वास्तव में हम पहले से ही उससे अलग हैं। ऐसे ही हम शरीर से अलग हो जाते हैं तो वास्तव में हम पहले से ही शरीर से अलग हैं। वास्तव में हम शरीर में रहते नहीं हैं, प्रत्युत रहना मान लेते हैं। इसलिए भगवानों ने कहा है, अविनाशी तु तद्विद्धि यह सर्वमिदं तत्तम, गीता दो सत्रह। अविनाशी साधक कौन? सत्ताईस तो उसको जान जिससे यह संपूर्ण संसार व्याप्त है। तात्पर्य है कि स्वरूप सर्वव्यापी है, एक शरीर में सीमित नहीं है, नित्य सर्वभक्त है। गीता दो चौबीस। जब तक वह शरीर के साथ अपना संबंध मानता है तब तक वह साधक है। शरीर का संबंध सर्वथा छूटने पर वह सिद्ध हो जाता है। शास्त्र में आता है कि देव होकर देव का भजन करना चाहिए, देवो भूत्वा यजेद्रेवम। इसलिए अव्यक्त होकर ही अव्यक्त परमात्मा का भजन करना चाहिए। शरीर तो क्षण प्रतिक्षण बदलता है, पर साधक क्षण प्रतिक्षण बदलने वाला साधक थोड़े ही है। क्षण प्रतिक्षण बदलने वाला मुक्त कैसे होगा? नित्य कैसे होगा? स्वरूप का विनाश कोई कर सकता ही नहीं। विनाशमव्ययस्थास्त न कश्चित कर्तुमर्हति, गीता दो सत्रह। पर शरीर नष्ट हुए बिना रहता ही नहीं। जो अविनाशी होता है वही मुक्त होता है। विनाशी मुक्त कैसे होगा? रत परम विश्राम की प्राप्ति बंधन का वहम मोह मिट जाए, इसको मुक्ति कहते हैं। इसलिए एक बार मोह मिटने पर पुनः मोह नहीं होता। यज्ञात्वा न पुनर्मोहम, गीता चार पैंतीस। कारण कि मूल में मोह है नहीं, जो वास्तव में है नहीं वही मिटता है, जो है वह मिटता ही नहीं। सत का अभाव नहीं होता और जिसका अभाव होता है वे सत नहीं होता, प्रत्युत असत होता है। नास्तो विद्यते भावो न भावो विद्यते सत्य है, गीता दो सोलह। शरीर तो भोगायतन है, जैसे रसोई घर भोजन करने का स्थान है, ऐसे ही शरीर सुख दुख भोगने का स्थान है। सुख दुख भोगने वाला शरीर नहीं होता, भोगने का स्थान और होता है, भोगने वाला और होता है। शरीर तो ऊपर का चोला है। हम लाल, काला, सफेद आदि कैसा ही कपड़ा पहने, वे स्वरूप थोड़े ही होता है। ऐसे ही स्त्री पुरुष साधक कौन?
श्रौप्र का चोला है। स्वरूप न स्त्री है, न पुरुष है, न नपुंसक है। परमात्मा, प्रकृति और जीव ये तीनों ही अलिंग हैं। शरीर, इंद्रियां, मन, बुद्धि और अहंकार, इन सब के अभाव का अनुभव तो सबको होता है, पर अपने अभाव का अनुभव कभी किसी को नहीं होता। जिसके अभाव का अनुभव होता है, उससे हम अतीत हैं। हमारी भावरूप सत्ता हरदम रहती है। सुषुप्ति में शरीर, इंद्रियां, मन, बुद्धि, अहंकार कुछ भी नहीं रहता, सब लीन हो जाते हैं। कोई भी व्यक्ति ऐसा नहीं कहता कि सुषुप्ति में मैं मर गया था, अब जी गया हूँ। सुषुप्ति में भी हम रहते हैं, तभी तो हम कहते हैं कि मैं बड़े सुख से सोया कि कुछ भी पता नहीं था। सुषुप्ति में भी हमारा होनापन ज्यों का त्यों था, कारण कि हमारी सत्ता, होनापन, अहंकार के अधीन नहीं है, बुद्धि के अधीन नहीं है, मन के अधीन नहीं है, इंद्रियों के तीस परम विश्राम की प्राप्ति अधीन नहीं है, शरीर के अधीन नहीं है। हमारी सत्ता स्वतंत्र है। स्थूल, सूक्ष्म और कारण सब शरीरों का अभाव होता है, पर हमारा अभाव नहीं होता। इसलिए हमारा स्वरूप निराकार है। साकार रूप शरीर पीछे बनता है और मिट जाता है। हम निराकार रूप से हैं, पर शरीर रूप से अपने को साकार मानते हैं। यह मूल भूल है। इस भूल का हमें प्रायश्चित करना है। प्रायश्चित करने में तीन बातें हैं। एक, अपनी भूल को स्वीकार करें कि अपने को शरीर मानकर मैंने भूल की। दो, अपनी भूल का पश्चाताप करें कि मनुष्य साधक होकर मैंने ऐसी भूल की। और तीन, ऐसा निश्चय करें कि अब आगे मैं कभी भूल नहीं करूंगा, अर्थात अपने को कभी शरीर नहीं मानूंगा। ये तीन बातें होने से प्रायश्चित हो जाता है और साधक अपने वास्तविक अव्यक्त रूप में स्थित हो जाता है।